नमस्कार दोस्तों, आज हम लोग देखेंगे कि फसल बुआई के तुरंत बाद खरपतवार नाशक दवाइयों का उपयोग करने के फायदे और नुकसान। तो अक्सर हम देखते हैं कि जो भी किसान फसल की बुआई करते हैं, चाहे वो गेहूँ की फसल हो या मसूर की दाल मतलब दलहन की फसल या और भी फसल जो बुआई करते हैं, तो अक्सर देखा गया है कि जो भी किसान है वो इन फसलों के साथ, फसलों की बुआई के तुरंत बाद क्या करते हैं, खरपतवार नाशक दवाइयों का उपयोग करते हैं, जिससे जो भी अनचाहे पौधे हैं वो जन्म ना ले, ताकि जो हमारा फसल का बुआई हुआ है उसके उपज में वो प्रभाव ना डाले। तो चलिए हम आगे बढ़ते हैं और देखते हैं। तो कृषि वैज्ञानिकों के अनुसार खरपतवार खेत से करीब 20% पोषक तत्वों को ग्रहण कर लेते हैं। तो देखिए, जैसे सपोज, जैसे मान लीजिए कि मैंने गेहूं की, किसान ने गेहूं की फसल की बुआई की है या दलहन की, तो अगर दलहन जिस जिस दलहन या जिस गेहूं की फसल की बुआई की है, अगर उसके अलावा कुछ अनचाहे पौधे भी जन्म ले लेते हैं साथ में, तो क्या होगा, जो भी हम पोषक तत्व देंगे, जो भी हम न्यूट्रिएंट्स देंगे, उसका 20% वो अनचाहे पौधे भी ग्रहण कर लेते हैं। तो जितना पोषक तत्व मिलना चाहिए उनकी उपज के लिए, उनके ग्रोथ के लिए, जो हमारे पौधे हैं उनको उतने नहीं मिल पाते हैं, मतलब 20% कम पोषक तत्व मिलेंगे। तो इससे निपटने के लिए किसान यांत्रिक विधि और रासायनिक विधि का सहारा ले सकते हैं। कहने का मतलब है, या तो किसान उसको चुन चुन कर खुद से निकाले या रसायन का प्रयोग करे, that is किसान का, that is chemical का प्रयोग करे। तो कई बार फसल की बुआई के तुरंत बाद खरपतवार नाशक का प्रयोग किया जाता है। अब चलिए हम देखते हैं कि आखिर इस बुआई के तुरंत बाद खरपतवार नाशक दवाई का उपयोग करने के फायदे क्या हैं और नुकसान क्या है, क्योंकि इसके फायदे के साथ साथ नुकसान भी बहुत अधिक है और हमें कौन-कौन सी सावधानियां बरतनी चाहिए इसको उपयोग करने के पहले, करने, करने से पहले, तो चलिए हम देखते हैं। तो बुआई के तुरंत बाद खरपतवार नाशक का उपयोग करने के फायदे क्या हैं, अभी हम देखेंगे। तो फायदे ये हैं कि जैसे खरपतवार को पनपने से रोका जा सकता है, ठीक है, मतलब वो दवाइयाँ खरपतवार को पनपने से रोकेंगे, फसलों को उचित मात्रा में पोषक तत्व प्राप्त होगा और फसलों की उपज एवं गुणवत्ता बढ़ती है। और खरपत और खरपतवार विभिन्न रोगों एवं कीटों को बढ़ने का कारण होते हैं और इन पर नियंत्रण करके हम रोग एवं कीटों की समस्या से भी बच सकते हैं। अब चलिए हम देखते हैं कि इस खरपतवार नाशक दवाइयों का नुकसान क्या है। देखिए, खरपतवार नाशक का अधिक उपयोग करने से पौधों के पास कीटनाशक कीटनाशक का प्रभाव कम हो सकता है, जिसके कारण कीटों का प्रकोप बढ़ सकता है। तो देखिए, ज़रूरत से ज़्यादा अगर हम खरपतवार नाशक दवाइयों का उपयोग करें तो उसका प्रभाव बहुत कम होने लगता है, जिससे जिसके कारण होता क्या है कि कीटों की पर, कीटों का प्रकोप मतलब कीट पड़ने का प्रकोप बढ़ जाता है। तो अक्सर होता क्या है कुछ अक्सर होता क्या है कि कुछ किसान ऐसे होते हैं जो सोचते हैं कि हमारे फसलों में कीट आए ही नहीं, एकदम इतना प्रयोग कर दें, तो ज़रूरत से ज़्यादा कीटनाशक दवाइयों का उपयोग कर देते हैं, या कहें कि खरपतवार नाशक दवाइयों का। उससे होता क्या है कि उसका प्रभाव होता ही नहीं है, बहुत कम होता है, मतलब फ़ायदा से ज़्यादा नुकसान ही होने लगता है।
और ज़रूरत से ज़्यादा उपयोग करने से होता क्या है, जो भी अंकुरित फसल होते हैं कई बार वो भी नष्ट होने की उनकी संभावना होती है। और ज़्यादा हम उपयोग करेंगे तो इससे जल संकट का भी सामना करना पड़ सकता है, मतलब और भी पानी हमें देना, सिंचाई सिंचाई और भी करनी पड़ेगी हमें। तो जितना ज़्यादा हम उपयोग करेंगे उतना ही ज़्यादा हमें पानी की आवश्यकता पड़ेगी वहाँ फसल में। और फसलों की पैदावार और गुणवत्ता में कमी आ सकती है अगर हम ज़्यादा उपयोग करते हैं तो। खरपतवार नाशक में कुछ हानिकारक रसायन भी होते हैं, हानिकारक केमिकल भी होते हैं, जो मिट्टी में मौजूद पौधों के लिए उपयोगी जीवों पर भी नकारात्मक प्रभाव डालते हैं, जिससे जीव संख्या कम हो सकती है। तो जैसे कि हम भी, हम इंसान जो जब भी हमें कोई बीमारियाँ होती हैं तो हम एंटीबायोटिक दवाइयाँ खाते हैं, तो हम आमतौर पर देखते हैं कि डॉक्टर बोलते हैं कि इससे होता क्या है कि ज़रूरत के जो भी, जैसे जो भी बैक्टीरिया या जीवाणु हमारे शरीर के फ़ायदे के लिए भी होते हैं वो भी मर जाते हैं। उसी प्रकार जब हम कोई भी कीटनाशक दवाइयों का उपयोग करते हैं अपने खेतों में तो जो भी फसलों के लिए फ़ायदेमंद कीट हैं, कीड़े हैं, वो भी मर जाते हैं। तो अगर हम इसका उपयोग अधिक करें, ज़रूरत से ज़्यादा करें, तो होगा क्या कि जो भी फ़ायदे वाले कीट हैं, जो भी जो भी फसलों के लिए लाभदायक कीट हैं, वो भी मर जाएँगे। तो फसलों के ग्रोथ में, उपज में रोक रोक डालेंगे। और खरपतवार नाशक के कुछ रासायनिक पदार्थ पृथ्वी के प्राकृतिक संतुलन को भी प्रभावित करते हैं और इसलिए इसके कारण पर्यावरण पर भी भी प्रभाव पड़ सकता है। अब चलिए हम देखते हैं कि इस खरपतवार पर नियंत्रण के लिए बेहतरीन दवा कौन सी है। अब देखिए, खरपतवार पर नियंत्रण के लिए प्रति एकड़ खेत में 340 से 1700 मिलीलीटर पैराक्वाट डाइक्लोराइड 24 प्रतिशत एस एल, जो कि मार्केट में देहात चॉपऑफ के नाम से उपलब्ध है और ये उसकी कंपोजिशन है। तो जब भी आप देहात बीज सेंटर पे जाएं, जो आपके हर ब्लॉक में उपलब्ध है, तो देहात बीज सेंटर पे आप देहात चॉपऑफ नाम से खरपतवार नियंत्रण दवाई का खरीदें और प्रति एकड़ खेत में 340 से 1700 मिलीलीटर मिलाकर उसका प्रयोग करें। और ये कंटेंट मैंने बेसिकली देहात की वेबसाइट से ही ली है, जो कि किसानों को हर तरीके से मदद करता है ताकि उसकी फसल की उपज अधिक से अधिक हो, चाहे आपकी मिट्टी की गुणवत्ता की जांच हो, उसकी पीएच वैल्यू की जांच हो, या और भी जो भी ज़रूरी चीज़ें किसानों के लिए। और आज देहात से लगभग करोड़ों में किसान जुड़ चुके हैं हमारे देश के अलग अलग कोने से। तो आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।